नमस्कार, जय श्री राम, राधे राधे। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ आप सभी एकदम बढ़िया होंगे और बहुत बढ़िया एनर्जी से, बहुत ज़्यादा एनर्जी से आप इस वीडियो को देखने आए होंगे, जिससे आप HTML को शुरुआत कर सकें HTML की। तो यार शुरू करते हैं। HTML की शुरुआत हम बहुत ज़्यादा बेसिक से करेंगे, मतलब जो ज़ीरो लेवल है उससे भी थोड़ा और पीछे से हम HTML की शुरुआत करेंगे। भैया थोड़ा सा और पीछे कैसे? HTML की शुरुआत करते हैं हम HTML की फुल फॉर्म से। HTML है क्या? HTML है Hypertext Markup Language. अब मार्कअप लैंग्वेज क्या होती है भैया? मार्कअप लैंग्वेज क्या होती है? देखो यार, कोई भी वेबसाइट है, कोई भी वेबसाइट दुनिया की, फॉर एग्जांपल Acadable dot com है, बेसिक यूजुअली कोई भी बेसिक वेबसाइट तीन मिनिमम प्रोग्रामिंग लैंग्वेज से मिलकर बनेगी। भैया तीन कौन कौन सी? H T M L, C S S और जावा स्क्रिप्ट। ये तीनों एक काम क्या होते हैं भैया? क्या एक से नहीं बना सकते हम? HTML से आप एक वेब पेज बना सकते हो, केवल स्ट्रक्चर, वो अभी समझाता हूँ कैसे। फिर CSS और HTML से बना सकते हो, फिर तीनों का यूज़ करके भी बना सकते हो। तो भैया तीनों का यूज़ क्यों करना है, कब HTML और CSS का यूज़ करना है, कब केवल HTML का यूज़ करना है, यह भी बता दो। और देखो यार, एक वेबसाइट का स्ट्रक्चर, जैसे हमारे शरीर का स्ट्रक्चर क्या है, हमारी हड्डियाँ, तो केवल आप एक कंकाल को देखो तो वो कैसा दिखेगा? क्या आप उसे इंसान कहोगे? नहीं, हम उसे कंकाल कहेंगे। तो इन द सेम वे एक ऐसी वेबसाइट जिसका केवल स्ट्रक्चर है कि ऊपर कौन सा टेक्स्ट है, उसके नीचे कौन सा टेक्स्ट है, उसके बाद कौन सी इमेज है, वो केवल स्ट्रक्चर हम फॉर्म करते हैं तो उसे बोल, वो केवल हो जाएगा HTML से। इसके बाद हम एक ह्यूमन बॉडी में भगवान क्या डालते हैं, भगवान एक ह्यूमन बॉडी में क्या डालते हैं? स्किन डालते हैं, मसल्स डालते हैं, सुंदरता डालते हैं, भैया बाल भी लगा दिए, ये भी कर दिया, थोड़ा सवार दिया, इसकी आंखें बड़ी, इसकी छोटी, इसके दांत बड़े, इसके दांत छोटे, इसकी नाक बड़ी, इसकी नाक छोटी। तो ऐसे ही CSS का यूज़ करके हम, हमने जो HTML का स्ट्रक्चर बनाया था, उस वेब पेज को, उस स्ट्रक्चर्ड वेब पेज को हम CSS का यूज़ करके डिज़ाइन करते हैं। उसमें मसल्स जोड़ते हैं, उसमें आई मीन से कलर्स जोड़ते हैं, उसमें साइज जोड़ते हैं, उसमें डिज़ाइंस जोड़ते हैं, उसमें एनिमेशन जोड़ते हैं। इस तरह के CSS का यूज़ करते हैं हम HTML के साथ। अब ये जावा स्क्रिप्ट का यूज़ कैसे करते हैं? एक ह्यूमन बॉडी है, इसमें हड्डियाँ हैं, मसल है, सुंदर है, लेकिन दिमाग नहीं है, तो वो ह्यूमन बॉडी कुछ ऐसी दिखेगी कि आप उसे देख सकते हो उस बॉडी को, लेकिन वो बॉडी खुद से कोई फंक्शन नहीं करेगी, कोई फंक्शन नहीं करेगी। इन द सेम वे एक वेबसाइट जो HTML और CSS से मिलके बनी है, वो एक कार्ड की तरह है, आप उसे किसी को दिखा सकते हो, लेकिन वो कोई फंक्शन नहीं करेगी। उसमें जावा स्क्रिप्ट डाल दोगे तो उसमें एक दिमाग आ जाएगा, और दिमाग आने के बाद वो कुछ ना कुछ फंक्शन कर सकती है, कुछ ना कुछ वो खुद से काम कर सकती है वेबसाइट। तो ठीक है, आपको समझ में आ गया कि H T M L, C S S और जावा स्क्रिप्ट डिफरेंट कैसे है, तीनों की रिक्वायरमेंट क्या है। तो बेसिक अगर वेब डेवलपमेंट आप सीखना चाहते हो तो मिनिमम आपको तीनों आनी चाहिए, H T M L, C S S, Java. इसके बाद और भी चीज़ें होती हैं, लेकिन बेसिकली बेसिक में आपको ये तीन आनी चाहिए। सबसे बेसिक शुरुआत कहाँ से होगी? HTML से, स्ट्रक्चर बनाने से।
तो आओ यार शुरू करते हैं हमारी HTML। तो देखो यार HTML को आप, आपने देखा होगा टाइप करते हैं हम लोग, HTML को टाइप करते हैं। अब वो टाइप कहाँ करते हैं भैया? टाइप हम कंप्यूटर और नोटपैड में कर सकते हैं, नोटपैड में हम टाइप कर सकते हैं। तो क्या नोटपैड में टाइप करेंगे हम HTML को? क्या हम HTML को नोटपैड में टाइप करें? तो नहीं भाई, देखो नोटपैड में भी आप टाइप कर सकते हो, लेकिन एक चीज़ मैं लिख, लिख के दिखा रहा हूँ, वो नोटपैड में आपको कैसे दिखाएगी, क्या लिख रहा हूँ इस पर ध्यान मत दो, केवल लिख के दिखा रहा हूँ, वो देखो कैसे दिख रही है आपको। अब देखो ये नोटपैड में हमने लिखा। अब नोटपैड में क्या होता है ना, हर टेक्स्ट बेस, बेसिक उसी ब्लैक कलर में आते चल रहा है, एक ही लाइन में आते चल रहा है, तो इतना, उतना ही अच्छा नहीं लग रहा ये टेक्स्ट, ये टेक्स्ट उतना ज़्यादा अच्छा नहीं लग रहा। इसलिए हम क्या करते हैं, कोई ना कोई सा टेक्स्ट एडिटर ले लेते हैं। टेक्स्ट एडिटर क्या होता है, जितने भी कोडर्स होते हैं मूवीज में हमने देखा होगा ब्लैक स्क्रीन होती है, कलरफुल टेक्स्ट होता है जिस पर लिख रहे होते हैं खट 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 खट, अपन को लगता है बहुत डीप में वो कुछ कर रहे हैं, लेकिन वो क्या कर रहे हैं, टेक्स्ट एडिटर में कुछ ना कुछ कोड लिख रहे हैं। अब नोटपैड भी एक टेक्स्ट एडिटर है, लेकिन हम बेसिकली कौन कौन से टेक्स्ट एडिटर यूज़ करते हैं कोडिंग के लिए, वी एस कोड है, एटम कोड एडिटर है, सबलाइम टेक्स्ट है। अब ये सब कैसे इंस्टॉल करने हैं, इनकी वीडियोस आपको यूट्यूब पर मिल जाएंगी कि how to install V S, V S code, how to install Atom code editor, how to install Sublime text editor. आप इनमें से कोई ना कोई एक टेक्स्ट एडिटर डाउनलोड कर सकते हैं, अपने लैपटॉप कंप्यूटर में इंस्टॉल कर सकते हैं। तो ठीक है यार, आओ देखते हैं। जैसे मैं एटम कोड एडिटर यूज़ कर रहा हूँ तो मैं एटम कोड एडिटर निकाल लेता हूँ सबसे पहले किसी वेबसाइट की शुरुआत करने के लिए। अब ऊपर फाइल पर क्लिक करके हम एक न्यू फाइल ओपन करेंगे। तो देखो न्यू फाइल आ गई जहाँ मैं टाइप कर सकता हूँ। अब बेसिक देखो टाइप क्या करूँ सबसे पहले, भाई सबसे पहले आप टाइप क्या करोगे, तो देखो यार कोई भी वेबसाइट है दुनिया की, कोई भी वेबसाइट, एक होता है boiler plate code. Boiler plate code क्या होता है ना, हर को, हर वेबसाइट का एक कॉमन कोड होता है, हर वेबसाइट का एक कॉमन स्ट्रक्चर होता है, किसी कोड को किस स्ट्रक्चर में लिखा जाएगा, किसी कोड को किस स्ट्रक्चर में लिखा जाएगा। तो बॉयलर प्लेट कोड लिखना हम पहले सीखते हैं कि बॉयलर प्लेट कोड को लिखा कैसे जाता है। अब देखो HTML में आपको कोई चीज़ याद नहीं करनी, आप धीरे-धीरे चीज़ों को लिखोगे, अप्लाई करोगे, ठीक है। आपको मान लो कोई होमवर्क मिला है HTML का, उसे आप करके सबमिट करोगे तो वो आप HTML उससे जल्दी सीखोगे, ठीक है। मतलब आप डेली बेसिस पर प्रोजेक्ट्स कर रहे हो, डेली बेसिस पे प्रैक्टिस कर रहे हो HTML की, फिर आपको ये चीज़ें याद नहीं रखनी पड़ेंगी। शुरुआत में आप चाहो तो जो चीज़ें बता रहे हैं वो लिख भी सकते हो, या फिर आपको डिस्क्रिप्शन में नोट्स की लिंक मिल जाएगी, वहाँ से आप नोट्स डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। तो अभी देखते हैं कि हम बॉयलर प्लेट कोड, जो कि HTML का बेसिक कोड है, जो हर वेबसाइट में कॉमन होता है, वो कैसे लिखते हैं। सबसे पहले हमें अपने डॉक्यूमेंट को हम जो लिख रहे हैं, टाइप करने वाले हैं, तो इसे कैसे पता पड़े चलेगा सॉफ्टवेयर को हम HTML लिख रहे हैं। ये तो समझ सकता है हम CSS लिख रहे होंगे, जावा स्क्रिप्ट लिख रहे होंगे, हम हो सकता है कुछ सी प्लस प्लस लिख रहे हैं, हम कुछ भी लिख रहे हैं, पाइथन वगैरह कुछ भी लिख रहे हैं। तो इसे कैसे पता चलेगा कि हम HTML लिखने वाले हैं? तो सबसे पहले इसे बताओ कि हमारा डॉक्यूमेंट टाइप कौन सा होने वाला है। हम जो लिखने वाले हैं, हम जो चीज़ लिखने वाले हैं, जिस डॉक्यूमेंट में चीज़ लिखने वाले हैं, वो डॉक्यूमेंट टाइप क्या है। तो सबसे पहले बताओ आपका डॉक टाइप क्या है, डॉक टाइप क्या है। अब देखो HTML के टैग को लिखते कैसे हैं। HTML का कोई भी टैग है उसे कैसे लिखा जाता है, एक ओपनिंग एंगल ब्रैकेट लगाते हैं, ओपनिंग एंगल ब्रैकेट, उसके बाद उस टैग को लिखते हैं, उसके अंदर कुछ टेक्स्ट, टैग का नाम, टेक्स्ट की प्रॉपर्टी, एट्रीब्यूट्स वगैरह सिखाएंगे आगे ये क्या होते हैं वो, उसके बाद लिखते हैं और लिखने के बाद उसे एक क्लोजिंग एंगल ब्रैकेट लगा के वहाँ पैक कर देते हैं। और ये जो पैक करके बनता है इसे कहते हैं HTML tag की ओपनिंग। ये जो हमने पैक किया ओपनिंग एंगल ब्रैकेट, फिर टैग का नाम, फिर क्लोजिंग एंगल ब्रैकेट, ये तो अभी टैग की ओपनिंग हुई है पूरा मिला के। अब ये टैग की क्लोजिंग कैसे होगी, पहला वाला जो ओपनिंग एंगल ब्रैकेट है, देखो टैग की ओपनिंग कर दी, अब टैग की क्लोजिंग के लिए पहले तो कर लो सेम चीज़ को कॉपी नीचे, और फिर पहला वाला जो ओपनिंग एंगल ब्रैकेट है उसके तुरंत बाद अगर एक फॉरवर्ड स्लैश हम लगा दें तो उस टैग की क्लोजिंग हो जाती है। फॉर एग्जांपल हम डायरेक्ट अपने कंप्यूटर पर देखते कैसे, देख के चीज़ें ज़्यादा समझ आएंगे। तो सबसे पहले हमें अपने कंप्यूटर को डिफाइन करना है भैया हमारा डॉक टाइप क्या है। और डॉक टाइप डिफाइन करने के लिए हम लगाएंगे सबसे पहले ओपनिंग एंगल ब्रैकेट, फिर लगाएंगे एक्सक्लेमेशन मार्क और फिर करेंगे डॉक टाइप डिफाइन। अभी डॉक टाइप डिफाइन करने में हम एक्सक्लेमेशन मार्क क्यों लगाते हैं, ओपनिंग एंगल ब्रैकेट आपको समझ में आ गया कि HTML tag की हम शुरुआत कर रहे हैं, HTML tag लिख रहे हैं तो ओपनिंग एंगल ब्रैकेट लगाया, और फिर ये एक्सक्लेमेशन मार्क क्यों लगाते हैं, तो ये आप ये चीज़ थोड़ा मेमोराइज कर लीजिए कि डॉक टाइप जब हम डिफाइन कर रहे हैं तो डॉक टाइप से पहले और ओपनिंग एंगल ब्रैकेट के बाद हम एक एक्सक्लेमेशन मार्क लगाते हैं। अब डॉक टाइप के बाद हम डिफाइन करेंगे भाई हम लैंग्वेज कौन सी लिखने वाले हैं। फॉर एग्जांपल हम HTML लिखने वाले हैं तो HTML define कर दो और एक क्लोजिंग एंगल ब्रैकेट लगा दिया। अब देखो ये जो डॉक टाइप HTML हमने लिखा है इससे हमारे सॉफ्टवेयर को डिफाइन हो गया कि भैया ये व्यक्ति आगे इसमें HTML language लिखने वाला है। मतलब जब हम इस डॉक्यूमेंट को सेव करेंगे और क्रोम जब इस डॉक्यूमेंट को ओपन करेगा बाद में, तो क्रोम को समझ में आएगा कि यहाँ HTML लिखी हुई, तो क्रोम इस डॉक्यूमेंट को HTML समझ के प्रोसेस करेगा, ना कि एक टेक्स्ट डॉक्यूमेंट समझ के। तो ठीक है, इसलिए हम डिफाइन, डिफाइन करते हैं कि डॉक टाइप कैसा है। अब डॉक टाइप लिखते कैसे हैं, opening angle bracket, exclamation mark, फिर लिखा हमने डॉक टाइप, उसके बाद लिखा HTML और एक क्लोजिंग एंगल ब्रैकेट। ये हो गया डॉक टाइप कैसे डिफाइन किया हमने। अब नेक्स्ट लाइन से हम लिखेंगे अपना बॉयलर प्लेट कोड। ये बॉयलर प्लेट कोड चल रहा है। अब बॉयलर प्लेट कोड की सबसे खासियत कि कोई भी वेबसाइट है उसका पूरा कंटेंट दो HTML tags के बीच आता है। दो HTML tags कौन से? देखो पहली बात तो HTML tags होते क्या हैं? HTML tags एक कंटेनर होता है जिसके अंदर आप एक कंटेंट को रखते हो।
HTML tag एक कंटेनर होता है जिसके अंदर कंटेंट रखते हो। तो सबसे आपने देखा डिब्बे के अंदर डिब्बा, उसके अंदर एक और डिब्बा, कभी देखा है? और सबसे बड़ा डिब्बा HTML में, सबसे बड़ा कंटेनर कंटेनर होता है HTML tag. भैया HTML tag तो ठीक है, लेकिन उस टैग का कुछ और नाम, उस HTML में उस टैग का नाम HTML tag ही है। अब इस टैग की ओपनिंग कैसे कर, ओपनिंग कैसे, क्लोजिंग कैसे करेंगे? ओपनिंग करने के लिए हमने देखा था ओपनिंग एंगल ब्रैकेट लगाएंगे सबसे पहले, ओपनिंग एंगल ब्रैकेट, फिर लिखेंगे टेक्स्ट का नाम। मैंने बताया इस टेक्स्ट, इस टैग का नाम HTML tag ही है, तो यहाँ लिखेंगे HTML और फिर लगाएंगे क्लोजिंग एंगल ब्रैकेट। अब ये पूरा मिला के एक HTML tag की ओपनिंग हुई है, ये पूरा मिला के HTML tag की ओपनिंग हुई है। अब इसे क्लोज कैसे करेंगे? नेक्स्ट एंटर दबाओ, नेक्स्ट लाइन में आओ, फिर एक ओपनिंग एंगल ब्रैकेट, फिर लिखा हमने HTML और क्लोजिंग एंगल ब्रैकेट। तो भैया ये हो गया क्लोज। क्या हो गया क्लोज? देखो हमने पहले लिखा है ओपनिंग एंगल ब्रैकेट, फिर टैग का नाम, फिर क्लोजिंग एंगल ब्रैकेट। तो ये तो हो गई ओपनिंग। द्वारा भी आपने वही लिख दिया, opening angle bracket HTML, फिर क्लोजिंग एंगल ब्रैकेट। ये भी तो ओपनिंग हुई, आपने दो ओपनिंग कर दी भैया। पहले जो ऊपर ओपन किया उसे क्लोज तो कर दो। अब क्लोजिंग में आपको पता है हमने क्या किया था, पहला वाला जो ओपनिंग एंगल ब्रैकेट है उसके तुरंत बाद एक फॉरवर्ड स्लैश हमने लगा दिया था। ये हो गई HTML tag की क्लोजिंग। यहाँ एक ओपनिंग एंगल ब्रैकेट के बाद तुरंत बाद हमने एक फॉरवर्ड स्लैश लगा दिया था टैग के नाम से पहले। तो ये हो गई HTML tag की क्लोजिंग। अब देखते हैं HTML tag सबसे बड़ा कंटेनर है। HTML tag किसी वेबसाइट का सबसे बड़ा कंटेनर है। अब इसके अंदर ये एक डिब्बा है, इस डिब्बे के अंदर दो डिब्बे और डालो। पहला डिब्बा हेड टैग, हेड टैग, दूसरा डिब्बा बॉडी टैग। पहला डिब्बा हेड टैग, दूसरा डिब्बा बॉडी टैग लिखो। अब हम लिखेंगे अगली लाइन से head tag. H T M L, H T M L tag के बीच में, बड़े बड़े डिब्बे के बीच में दो डिब्बे बनाने हैं हमें, हेड टैग और बॉडी टैग। तो पहले हेड टैग बनाते हैं। हेड टैग को लिखते कैसे हैं? ओपनिंग एंगल ब्रैकेट, फिर लिखेंगे हम हेड और क्लोजिंग एंगल ब्रैकेट। हम बोल ही रहे हैं हेड टैग, तो टैग का नाम क्या है? हेड टैग, तो हेड इसके अंदर आएगा। और ये हो गई हेड टैग की ओपनिंग, जिसमें ओपनिंग एंगल ब्रैकेट, फिर टैग का नाम, फिर क्लोजिंग एंगल ब्रैकेट। अब हेड टैग को क्लोज कैसे करेंगे? एक ओपनिंग एंगल ब्रैकेट, फिर, अ, फिर फॉरवर्ड स्लैश, फिर हेड लिखा और ये हो गया क्लोज। देखो हमने कुछ नहीं किया, हेड टैग की ओपनिंग तो आपको समझ में आ गई कि ओपनिंग एंगल ब्रैकेट लगाया, फिर हेड लिखा, फिर क्लोजिंग एंगल ब्रैकेट लगा दिया। क्लोजिंग कैसे की? पहला वाला जो ओपनिंग एंगल ब्रैकेट है उसके बाद एक फॉरवर्ड स्लैश लगा दोगे, फिर हो जाएगी टैग की क्लोजिंग। अब देखो मैंने बोला था HTML tag एक बड़ा कंटेनर है, इसके अंदर हमें दो कंटेनर और बनाने हैं। एक बड़ा डिब्बा है HTML tag, उस बड़े डिब्बे के बीच हमें दो डिब्बे और बनाने हैं, हेड टैग और बॉडी टैग। तो हेड टैग तो हमने बना लिया एक डिब्बा, अब एक और डिब्बा इसके नीचे बनाना है बॉडी टैग। अब बॉडी टैग की ओपनिंग करो, वही ओपनिंग एंगल ब्रैकेट, फिर टैग का नाम, फिर क्लोजिंग एंगल ब्रैकेट, ये पूरा मिला के हो गया टैग की ओपनिंग। अब टैग की क्लोजिंग कैसे करेंगे? ओपनिंग एंगल ब्रैकेट के तुरंत बाद एक फॉरवर्ड स्लैश और फिर वही बॉडी और एक क्लोजिंग एंगल ब्रैकेट, ये हो गई टैग की क्लोजिंग।
अब देखो भैया, आप बोल रहे थे कि कलरफुल दिखेगा, सेम कलर आ रहा है तो नोट इससे अच्छा हम नोटपैड में कर लेते, फालतू हमसे टेक्स्ट एडिटर इंस्टॉल कराया और ये सेम कलर आ रहा है ना तो कलरफुल है और सभी एक ही लाइन में अलाइंड है, मज़ा नहीं आ रहा, मज़ा नहीं आया। तो देखो अब इसे करो सेव, इस फाइल को करो सेव, सेव एज पे, पहली बार कर रहे हैं तो सेव एज करेंगे, नेक्स्ट टाइम केवल सेव करेंगे। अब मैं इसे करूँगा डेस्कटॉप पर सेव। डेस्कटॉप पर सेव करने से पहले एक नया फोल्डर हम बनाएंगे, आ, एक न्यू फोल्डर बनाएंगे, free H T M L website. ये हमने एक फोल्डर बनाया free H T M L website. इसके अंदर हम इस अपने इस डॉक्यूमेंट को सेव करेंगे। अब इस डॉक्यूमेंट को किस नाम से सेव कर रहे हैं, तो देखो यार, हम अभी सबसे पहले क्या डिज़ाइन कर रहे हैं, वेबसाइट का होम पेज। और एक जो सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन, ऑप्टिमाइजेशन होता है, जैसे कोई ब्राउजर है, क्रोम है, तो क्रोम को, क्रोम पे जब आप कोई लिंक निकालोगे, आप सर्च करोगे Acadable, तो Acadable की जो रिजल्ट आएगा सर्च रिजल्ट, उस सर्च रिजल्ट पे आप क्लिक करोगे तो आप Acadable के होम पेज पे पहुंचोगे। अब क्रोम को कैसे पता कि भैया Acadable का होम पेज ये है, आपको सीधे वो अबाउट अस के पेज में क्यों नहीं ले जा रहा, उसे कैसे पता चला कि होम पेज ये है? तो होम पेज जो होता है ना, उसका H T M L document index के नाम से सेव होता है, ये है खासियत। इसलिए सारे कोडर, सारे डेवलपर्स जो पहला पेज डिजाइन करते हैं उसे index dot H T M L के नाम से सेव करते हैं। तो हम अपने पहले डॉक्यूमेंट को इंडेक्स के नाम से सेव करेंगे और इंडेक्स के नाम से सेव करने के बाद लगाएंगे इसमें एक्सटेंशन। हमारे कंप्यूटर को बताएंगे भाई इंडेक्स के नाम से क्या है, इंडेक्स के नाम से HTML डॉक्यूमेंट है, इसलिए index dot H T M L हम यहाँ लिख देंगे और इसे कर देंगे सेव। अब जैसे ही हमने index dot H T M L लिखा, इसमें कलर्स आ गए, रेड कलर आ गया, थोड़ा अभी लग रहा है कि हम कोडिंग कर रहे हैं, ठीक है। अभी देखो हमारा वेब पेज हमने बनाया था आ, किस फोल्डर में, ये रहा free website, free H T M L website के फोल्डर में हमने बनाया है वेब पेज। इसे करते हैं ओपन इस फोल्डर को, और हमारा जो index dot H T M L है उसे करते हैं हम ओपन। अब ये क्रोम डॉक्यूमेंट बन चुका है क्योंकि ये क्रोम में ओपन होगा। तो ये हो गया हमारा index dot H T M L open. देखो ऊपर लिखा हुआ है index dot H T M L, लेकिन इस पर आपको कुछ दिख नहीं रहा क्योंकि अभी तक हमने केवल डॉक्यूमेंट बनाया, कोई चीज़ इसमें नहीं डाली है हमने। तो देखो यार, सबसे पहले हेड टैग में डालते हैं हम टाइटल। अभी देखो, अभी नेविगेशन बार में आपको क्या दिख रहा है, index dot H T M L लिखा दिख रहा है, आपको फाइल का नाम दिख रहा है। मैं चाहता हूँ यहाँ एक टाइटल आ जाए, ऊपर ऊपर एक टाइटल आ जाए वेबसाइट का, तो टाइटल टैग लगाएंगे हम सबसे पहले। टाइटल टैग क्या होता है, ओपनिंग एंगल ब्रैकेट, फिर टाइटल लिखेंगे, टाइटल, फिर क्लोजिंग एंगल ब्रैकेट। तो देखो opening angle bracket T I T L E title, फिर क्लोजिंग एंगल ब्रैकेट। ये हो गया टाइटल टैग की ओपनिंग। और मैंने कहा था HTML टैग एक कंटेनर की तरह वर्क करता है, तो टाइटल टैग की ओपनिंग और टाइटल टैग की क्लोजिंग भी करो। एक opening angle bracket forward slash फिर T I T L E title और क्लोजिंग एंगल ब्रैकेट। हमने क्या किया, टाइटल टैग की क्लोजिंग के लिए पहले वाले ओपनिंग एंगल ब्रैकेट के बाद एक फॉरवर्ड स्लैश लगा दिया, तो टाइटल टैग की क्लोजिंग हो गई। अब टाइटल टैग के ओपनिंग और क्लोजिंग के बीच ये कंटेनर की तरह बात करेगा, इसके बीच हम डालेंगे वो टाइटल जो हमें अपनी वेबसाइट को देना है। तो हमें अपनी वेबसाइट को देना है free H T M L वेबसाइट, ठीक है, free H T M L website, और इस डॉक्यूमेंट को कर देते हैं सेव। अब देखो मैं अभी मैं सेव, इस सेव के बटन पर क्लिक कर कर रहा हूँ, अगली बार जब सेव करूँगा तो कंट्रोल प्लस एस दबा दूंगा, तो आप समझ जाना कि सेव, मैंने सेव बोला, इसका मतलब कंट्रोल प्लस एस दबा के हमने सेव कर दिया, ठीक है। ये हमने टाइटल यहाँ सेव कर दिया, कंट्रोल प्लस एस दबा दिया, ठीक है। अब देखते हैं रीलोड करके, तो रीलोड जैसे ही हमने किया तो index dot H T M L की जगह ऊपर लिखा गया free H T M L website. देखो हेड टैग के अंदर हम जो भी डालेंगे वो आपको वेबसाइट के जो पेज है नीचे उसमें दिखाई नहीं देगा। हेड टैग इज लाइक उसका दिमाग है, तो दिमाग में हमने उसका नाम दे दिया कि भाई तेरा नाम क्या है, free H T M L website. अब बॉडी टैग के अंदर हम जो भी बनाएंगे, बॉडी टैग एक कंटेनर है, बॉडी टैग के कंटेनर में हम जो भी बनाएंगे वो कहाँ जाएगा, हमारी डिस्प्ले पे यूजर को शो होगा। फॉर एग्जाम्पल अब बॉडी टैग के अंदर हम क्या डालें, फॉर एग्जाम्पल एक बॉडी टैग के अंदर हमने एच वन डाला, ये क्या होता है अभी आपको सिखाऊंगा। अरे हेलो वर्ल्ड, ठीक है। अभी एच वन टैग क्या है अभी आपको सिखाएंगे, एच वन हेडिंग है वो भी आपको सिखाते हैं, रुक जाओ। तो देखो यार ये मैंने हेलो वर्ल्ड हमने डाला तो हेलो वर्ल्ड हमारी वेब पेज पर लिखा हुआ आ गया। तो ये होता है बॉडी टैग और हेड टैग के अंदर। हेड टैग के अंदर जो डालोगे वो वेबसाइट के दिमाग में जाएगा, उसकी पहचान में जाएगा, उसकी आइडेंटिटी में जाएगा और उसकी फंक्शन में जाएगा। बॉडी टैग के अंदर जो डालोगे वो आपको डिस्प्ले पे शो होगा। तो देखो यार अब हम, हम समझते हैं हेड एच वन क्या है। तो देखो सबसे पहले होते हैं कुछ हेडिंग टैग्स जो H one, H two, H three, H four, H five से लेके एच सिक्स तक जाते हैं। ये अपनी अपनी साइज पर डिपेंड करते हैं। एच वन सबसे बड़ी हेडिंग होती है, एच सिक्स सबसे छोटी हेडिंग होती है। अब ये H one, H two, H three, H, H five, H four, H five, H six, ये सारे टैग्स ओपन और क्लोज कैसे होते हैं भाई? ओपनिंग एंगल ब्रैकेट के बाद एच वन, एच वन लिख दोगे, फिर क्लोजिंग एंगल ब्रैकेट लगा दोगे तो हो जाएगी एच वन टैग की ओपनिंग। और फिर एक ओपनिंग एंगल ब्रैकेट के बाद फॉरवर्ड स्लैश लगा के एच वन लिख के क्लोजिंग एंगल ब्रैकेट लगाओगे तो हो जाएगी एच वन टैग की क्लोजिंग। अब इसे हम समझते हैं स्क्रीन पर ज़्यादा ध्यान से। देखो ओपनिंग एंगल ब्रैकेट हमने लगाया, फिर एच वन लिखा और क्लोजिंग एंगल ब्रैकेट लगाया। ये हो गई एच वन टैग की ओपनिंग, ये हो गई एच वन टैग की ओपनिंग। अब एच वन टैग की क्लोजिंग करनी है तो opening angle bracket forward slash H one लिखा और क्लोजिंग एंगल ब्रैकेट। अब H one will work as a container. H one क्या है, एक HTML टैग है जो एक कंटेनर की तरह काम करेगा और ओपनिंग और क्लोजिंग एक कंटेनर है, इसके बीच हम वो चीज़ डाल सकते हैं जो हमें हेडिंग नंबर वन में डालनी है। मतलब सबसे बड़ी हेडिंग में आपको क्या डालना है, तो हम डाल देते हैं जय श्री राम। तो हमने जय श्री राम डाला और इसे कंट्रोल प्लस एस दबा के सेव कर दिया। मैंने कहा था कंट्रोल प्लस एस दबा के हम सेव कर देंगे। तो देखो एच वन में जय श्री राम लिखा आ गया है। अब जय श्री राम हमने लिखा है तो वो सबसे बड़ा दिख रहा है, लेकिन अभी आप कहोगे भैया स्क्रीन पे छोटे दिख रहे हैं राम जी, ऐसा क्यों? तो देखो ये टेक्स्ट सबसे बड़ा क्यों दिख रहा है, मैं इस, इस टेक्स्ट को सबसे बड़ा क्यों कर रहा हूँ, कि क्यों कह रहा हूँ। अभी आप एच वन से लेकर H two, H three, H four, H six तक लिखिए, तो मैं इसे कर लेता हूँ कॉपी और इसे कर देता हूँ बार बार अगली लाइन में पेस्ट छः बार।
एच फाइव और H one H two change कर देता हूँ। एच वन की जगह सेकंड लाइन में कर देता हूँ एच टू आप भी इतना ही कर सकते हो एच वन से लेके एच सिक्स तक सारे टैग्स में केवल इतना ही चेंज है। एच थ्री और इसे भी कर देते हैं एच थ्री इसे करते हैं एच फोर इसे करते हैं एच फोर की क्लोजिंग इसे करते हैं एच फाइव की ओपनिंग और इसे करते हैं एच फाइव की क्लोजिंग और इसे करते हैं एच सिक्स की ओपनिंग इसे करते हैं सिक्स की क्लोजिंग और इसे करते हैं कंट्रोल प्लस एस दबा के सेव। अब देखते हैं हमारे वेब पेज में मैंने इसे सबसे बड़ा क्यों कहा। तो देखो, जो पहला वाला टेक्स्ट था, इसे कर लेते हैं पेज को हम जूम। तो देखो, पहला वाला जो टेक्स्ट है जय श्री राम, तो पहले वाले राम जी बड़े बड़े हैं, फिर दूसरे वाले राम जी एच छोटे क्यों हैं? क्योंकि वो एच टू टैग के अंदर लिखे हैं। दूसरे वाले Ram ji H two tag के अंदर लिखे हैं। मैंने कहा था एच वन सबसे बड़े, एच वन सबसे बड़ा और एच एच सिक्स सबसे छोटा। तो तीसरे वाले जय श्री राम एच थ्री में है तो एच टू से भी छोटे हैं, चौथे वाले एच थ्री से भी छोटे हैं, पांचवें वाले एच फोर से भी छोटे हैं और छठवें वाले सबसे छोटे हैं। तो H one, H two, H three, H four, H six इस तरीके से काम करते हैं। तो अभी हमने क्या सीखा, HTML के सारे हेडिंग टैग सीख लिए। अब आता है पैराग्राफ टैग, क्योंकि ये तो हो गई हेडिंग। मान लीजिए हमें कोई पैराग्राफ HTML में लिखना है तो पैराग्राफ कैसे लिखेंगे? पैराग्राफ के लिए होता है पी टैग। पी टैग की ओपनिंग क्लोजिंग कैसे होती है? ओपनिंग वही फॉरवर्ड ओपनिंग एंगल ब्रैकेट, फिर लिखा पी और क्लोजिंग एंगल ब्रैकेट। अब देखो कोई चीज़ याद नहीं करनी, heading tag H one H two H three बड़े आराम से याद हो गए, ठीक है। और paragraph tag P tag, simple paragraph tag को क्या लिखते हैं, पी टैग। तो पी टैग की ओपनिंग कैसे होती है, ओपनिंग एंगल ब्रैकेट अगली लाइन से लिखते हैं, ओपनिंग एंगल ब्रैकेट, फिर पी लिखा, फिर क्लोजिंग एंगल ब्रैकेट, फिर ये हो गई पी टैग की ओपनिंग। अब करते हैं पी टैग की क्लोजिंग, तो ओपनिंग एंगल ब्रैकेट, फिर फॉरवर्ड स्लैश, फिर फिर लिखा पी और क्लोजिंग एंगल ब्रैकेट, ये हो गया पी टैग की क्लोजिंग। अब दोनों ओपनिंग क्लोजिंग के बीच हम वो पैराग्राफ लिख देंगे जो हमें एज अ पैराग्राफ हमारे वेब पेज पर शो कराना है। तो पैराग्राफ में हम क्या लिखेंगे, जय माँ जानकी, ये हमने लिखा पैराग्राफ में, और इसी को कॉपी पेस्ट, अब ये पैराग्राफ तो है नहीं, ये तो एक लाइन हो गई, तो इसे बार बार कॉपी पेस्ट में कर देते हैं इधर। और देखो व्यू पर क्लिक करके इसे कर दें टॉगल सॉफ्ट रॉप रैप, तो हमारे एक ही पेज में शो हो जाएगा। अब ये जय माँ जानकी हमने बार बार यहाँ कॉपी पेस्ट कर दिया है। अब इसे करते हैं कंट्रोल प्लस एस से सेव। अब यहाँ आप पूरा एक पैराग्राफ लिख सकते हो, पैराग्राफ टैग की ओपनिंग से लेके क्लोजिंग तक आप पूरा एक पैराग्राफ लिख सकते हो। अब देखते हैं हमारे वेब पेज में पैराग्राफ कैसे शो हो रहा है। तो देखो यार, ये रहा हमारा वेब पेज जिस पे जय माँ जानकी जय माँ जानकी करके पूरा पैराग्राफ बन गया है। इसकी एक्चुअल साइज कितनी है ये है, लेकिन हम इसे जूम करके देख रहे थे अभी। तो ये देखो ये पूरा पैराग्राफ यहाँ बन गया है। तो ये हमने सीखा कि HTML में आप पैराग्राफ कैसे लिखते हो किसी वेबसाइट पे। आप जब वेबसाइट बनाओगे तो उसमें अबाउट उसका ही पैराग्राफ लिखोगे तो वो कैसे लिखोगे, पी टैग के अंदर में। तो इस तरीके से हम लिखते हैं HTML पैराग्राफ लगा के, पैराग्राफ टैग लगा के, ठीक है। अब देखते हैं हम ब्रेक टैग। ब्रेक टैग क्या होता है भैया? देखो अभी तक जितने टैग हमने सीखे उनकी ओपनिंग भी हो रही थी, क्लोजिंग भी हो रही थी, लेकिन कुछ टैग्स ऐसे हैं जो केवल ओपन होते हैं, जिनमें होता है एक होता है ब्रेक टैग, एक होता है हॉरिजॉन्टल रूलर टैग। तो पहले समझते हैं ब्रेक टैग क्या होता है। मान लो मैं चाहता हूं कि पहली वाली जय मां जानकी लिखा हुआ है, तो जानकी मैया के नाम के तुरंत बाद जो सेकंड वाले जय मां जानकी का नारा है वो नेक्स्ट लाइन से आया, मतलब वहां से मैं लाइन को ब्रेक करना चाहता हूं, आगे की चीज नेक्स्ट लाइन से आए तो मैं वहां से लाइन को ब्रेक करना चाहता हूं, और ब्रेक के लिए मैं लगाऊंगा ब्रेक टैग। ब्रेक टैग कैसे लगाते हैं? बी आर, ब्रेक का शॉर्ट फॉर्म बी आर. केवल एक opening, opening H T M L tag होगा जिसमें बी आर लिखा होगा, ब्रेक टैग की कोई क्लोजिंग नहीं होती। तो देखो जय मां जानकी पहले वाले इधर लिखे हैं, इसके बाद हम लगाएंगे बी आर टैग. तो देखो हम लगाएंगे ओपनिंग एंगल ब्रैकेट, फिर लिखेंगे बी आर, इसका मतलब ब्रेक, और क्लोजिंग एंगल ब्रैकेट। हमने ये क्या किया है, हमने किया है ब्रेक टैग यानी बी आर टैग की ओपनिंग। अब मैंने कहा बी आर टैग की कोई क्लोजिंग नहीं होती, बी आर टैग की केवल ओपनिंग होती है, वो अप्लाई हो जाता है। तो बी आर टैग मतलब ब्रेक टैग, ठीक है, और इसे कर दो सेव। अब देखो अपने वेब पेज पे जाके, जैसे हम वेब पेज पे गए तो देखो ये लाइन यहाँ से ब्रेक होकर नीचे वाली लाइन से शुरू हो रहा है, जय माँ जानकी, फिर ब्रेक और फिर नीचे वाली लाइन से फिर जय माँ जानकी। देखो जय माँ जानकी, फिर ब्रेक, फिर नीचे वाली लाइन से फिर मैं जय माँ जानकी। अब इस बार हम चाहते हैं जो तीसरी, ये पहली वाली जय माँ जानकी ये हो गई, फिर दूसरी, और ये है तीसरी वाली जानकी मैया। अब देखो जानकी मैया की थर्ड वाले स्लोगन से फिर हम लाइन को ब्रेक करना चाहते हैं, तो थर्ड वाला स्लोगन देखो, आ, ये पहला वाला स्लोगन हो गया, मतलब slogan number one, slogan number two और स्लोगन नंबर थ्री। अब यहाँ से चाहते हैं फिर से लाइन ब्रेक हो जाए, तो एक और बी आर टैग लगा दो, opening angle bracket B R, फिर क्लोजिंग एंगल ब्रैकेट, और इसे कर दो सेव। अब देखो, देखो यहाँ से फिर लाइन ब्रेक हो गई रिलोड करने पे, मतलब ब्रेक टैग का हम यूज करना सीख गए। अब ब्रेक टैग का यूज करना सीख गए। अब एक और टैग मैंने बताया जो क्लोज नहीं होता, वो था H R tag, horizontal ruler tag. अब एच आर टैग का यूज कैसे करते हैं भैया? एच आर टैग में ब्रेक, पहले समझो रूलर क्या होता है। हमने स्केल सुना है, स्केल, उसे रूलर ही बोलते हैं, उसे हम लाइन खींचते हैं। हॉरिजॉन्टल रूलर मतलब एच आर टैग, आपके पूरे वेब पेज पर एक हॉरिजॉन्टल रूलर छप जाए, एक लाइन लग जाए, हॉरिजॉन्टल रूलर बन जाए, उसका, इसके लिए हम करते हैं हॉरिजॉन्टल रूलर मतलब एच आर टैग का यूज। एच आर टैग की भी केवल ओपनिंग होती है और अप्लाई हो जाता है। मैं चाहता हूं कि एच सिक्स के तुरंत बाद एक हॉरिजॉन्टल रूलर आ जाए, फिर पैराग्राफ स्टार्ट हो। तो एच सिक्स के तुरंत बाद हम एक एंटर दबाएंगे और यहाँ लगाएंगे H R tag. H R tag की केवल ओपनिंग होती है, ओपनिंग एंगल ब्रैकेट, फिर लिखा एच आर, फिर क्लोजिंग एंगल ब्रैकेट, और उसे कर देंगे सेव। तो ये देखो एच आर टैग की हुई है ओपनिंग, इसकी कोई क्लोजिंग नहीं होती और अप्लाई हो जाएगा। तो इसे करते हैं सेव एच आर टैग को, और अब देखते हैं रीलोड करके। तो देखो यहाँ पर एक लाइन आ गई है एच सिक्स के बाद, एच सिक्स और पैराग्राफ के टैग के बीच एक लाइन आ गई है, हॉरिजॉन्टल रूलर बन गया है। अब मैं चाहता हूँ पैराग्राफ के तुरंत बाद भी एक हॉरिजॉन्टल रूलर यहाँ होना चाहिए। तो यार पैराग्राफ के तुरंत बाद जहाँ पी टैग खत्म हुआ उसके तुरंत बाद एक बार एंटर दबाओ और हॉरिजॉन्टल रूलर टैग लगा दो एच आर टैग, और इसे कर दो सेव। तो देखो इसे जैसे ही हमने सेव किया फिर से एक हॉरिजॉन्टल रूलर वहाँ बन गया। तो देखो ये हो गई हमारे वेब पेज की शुरुआत, किस तरीके से हम एक वेब पेज को शुरू करते हैं। अब वेब पेज में HTML में बहुत सारी चीज़ें हैं। ये है वो पहली वीडियो जहां हम आपको अपने यूट्यूब चैनल पर फ्री में HTML सिखा रहे होंगे। तो देखो यार, अभी मैंने आपको एक प्रॉब्लम से इंट्रोड्यूस कराया था। प्रॉब्लम क्या है कि HTML बच्चे भूलने लगते हैं। भूल क्यों जाते हैं? क्लास देख ली, लेक्चर देख ली, वीडियो देख लिया, लेकिन याद नहीं है। याद क्यों नहीं है? प्रैक्टिस नहीं की। प्रैक्टिस कब करेंगे? जब कोई आपको प्रैक्टिस करने के लिए कुछ होमवर्क देगा, कुछ असाइनमेंट आपको देगा, और देगा तो ठीक है, वो तो आप कहीं से भी ले लोगे, लेकिन कोई उसे चेक करे हाँ ये सही है, कोई उसे देखे कि हाँ इसमें ये इंप्रूवमेंट हो सकता है, कोई उस पर रिव्यू दे, कोई उस पर आपको टिप्पणी दे, ठीक है, आपको कोई प्रोजेक्ट्स मिले, तो वो सब कहाँ होता है? वो होता है Acadable प्लेटफॉर्म पर। आप Acadable डॉट कॉम या Acadable ऐप डाउनलोड कर सकते हो, जहां आप देखोगे HTML का एक कोर्स है, उसके अंदर आपको ये सारी सर्विसेज मिलेंगी। बाकी लेक्चर और क्लास और वीडियोस तो आपको यहाँ भी यूट्यूब पे भी अवेलेबल है, बट उसके अंदर एक्स्ट्रा फीचर क्या है कि आपको एक पर्सनल गाइडेंस मिलती है, आपको रोज होमवर्क मिलता है, उसके ऊपर आप सबमिट करते हो करने के बाद उस पर एक टीचर का रिव्यू आपको रोज मिलता है, रिव्यू खुद आपको पर्सनली। यहाँ तक कि आप जब प्रोजेक्ट्स करते हो तो आपको इंडिविजुअली आपके प्रोजेक्ट के ऊपर एक वीडियो बना के मिलती है। तो ये सब वहाँ की खासियत है, वो आप चेकआउट कर सकते हो Acadable ऐप डाउनलोड करके, या फिर Acadable डॉट कॉम पर डिस्क्रिप्शन में सब चीज़ों की लिंक मिल जाएगी, हर चीज़ की नोट्स से लेकर Acadable की सब की लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। मिलते हैं अगली वीडियो में HTML की। आज के लिए इतना ही। जय श्री राम।